Hello and अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, welcome dear. तो प्यारे दोस्तों, हम पढ़ने जा रहे हैं मैथमेटिक्स एंड STATISTICS। जैसे कि मैंने आपको कहा था, हार्ड Defficult कैलकुलेटिव क्वेश्चंस जो आपको हमेशा परेशान करते हैं, उनका मैं एक वन शॉट सॉल्यूशन क्या होगा कि किस तरीके से हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिमाग लगा सकते हैं ताकि हम ऐसे कैलकुलेटिव क्वेश्चंस थ्री टाइम्स ज़्यादा थ्री टाइम्स ज़्यादा स्पीड के साथ सॉल्व कर जाए और हंड्रेड परसेंट हमारी एक्यूरेसी, ठीक है, कोई भी गलती की गुंजाइश ना रहे। तो ये हमेशा की तरह zero zero level approach, trick की अप्रोच रहने वाला है। और जैसे कि मैं खुद कहता हूँ कि ट्रिक नाम की कोई चीज़ होती है, लेकिन जो ट्रिक आती है ये हमेशा हमेशा इसका जो बैकग्राउंड होता है वो सिर्फ और सिर्फ बेसिक कंसेप्ट। ट्रिक्स मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा वो होंगे based on basic concept, right. तो लेकिन क्या मैंने ये खुद ही आपके लिए पेपर लाया है या क्वेश्चंस लाए हैं और मैं आपको ऐसी दावे कर रहा हूँ? No, not at all. Previous year difficult calculative questions जिनको बच्चे छोड़ के आए थे एग्जाम में, कहाँ से? एफ डबल ए एग्जाम से एंड जे से, ठीक है। मैथमेटिक्स एंड STATISTICS के क्वेश्चंस रहने वाले हैं। अच्छा, आज की डेट में अगर आप कहीं पर भी जाओगे पूरे इंडिया में आपको ना ऐसे मिलेंगे इन क्वेश्चंस और ना ही किसी ने करवाए हैं, ठीक। लास्ट ईयर में जब खुद पढ़ रहा था तब मुझे थोड़ा सा दिमाग में स्ट्राइक हुआ कि हाँ यहाँ पे कुछ कुछ ऐसा भी हो सकता है। वही चीजें अब मैं फाइनली आपको यहाँ पे बताऊँगा ताकि आप क्या करो, स्कोर मैक्सिमम आप कर पाओ, ठीक है। और जैसे आप मैक्सिमम स्कोर करोगे MATHS में, STATISTICS में, जिनको हम Defficult पार्ट मान लेते हैं हमारे एग्जाम में, तो आपको एक एडवांटेज, एक एज मिलेगा एग्जाम में, right. Are you getting my point? तो without wasting much time let's get start. चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन थोड़ा सा आसान ही मैंने लिया है, हालाँकि previous year क्वेश्चन ही है एज इट इज, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन टेबुलर क्वेश्चन होता है और जैसी टेबल देखते हैं बच्चे में, बच्चे जैसे अपने एग्जाम में टेबल बेस्ड क्वेश्चन देखते हैं तो वो या तो उसको स्किप कर लेते हैं या फिर कैलकुलेशन में गलत करते हैं, क्योंकि इसकी एक फॉर्मूला होती है और उस फॉर्मूला को भी अपने आप में याद रखना Defficult होता है, ठीक। तो अब आप मैं आपको डायरेक्ट बताऊँगा। तो ये है हमारे पास फ्रीक्वेंसी और ये हमारे क्लास मार्क्स या हम इसको एक्स के, ठीक। तो हमें इसका मीडियन फाइंड आउट करना है। मीडियन मैंने आपको बताया है, बेसिक कंसेप्ट अगर बताएँगे तो हम बताएँगे ये अगर सेट ऑफ वैल्यूज है, ये अगर सेट ऑफ वैल्यूज आपको गिवन है, ठीक है। सो मीडियन वो वाला वैल्यू होता है जो इन सेट ऑफ वैल्यूज को दो बराबर पार्ट्स में डिवाइड करता है, यानी कि जो number of given number of observations को बराबर बराबर दो हिस्सों में डिवाइड करता है उस।
अच्छा ये तो बेसिक कंसेप्ट है ना, तो इसी बेसिक को सोचकर मेरे दिमाग में एक फतूरी आइडिया आ गया। वो ये है कि मुझे पता है टोटल नंबर ऑफ़ ऑब्जर्वेशंस है 60, तो मैं इसी का हाफ़ करता हूँ, ठीक है? और जैसे ही मैं एन डिवाइड बाई टू, जो कि फार्मूला भी, भी आप देख सकते हो, तो थर्टी अपॉन टू करता, सिक्सटी अपॉन टू करता हूँ, अपॉन टू करता हूँ, वो मुझे पता है कि थर्टीथ आइटम मिलता है। क्या मिलता है? थर्टीथ आइटम मिलता है। तो जैसे कि मुझे थर्टीथ आइटम मिलेगा तो मैं देखूँगा थर्टीथ नंबर पर कौन सा आइटम यहाँ पे मिल रहा है। तो ये ऊपर वाले हो गए आइटम्स यानी कि ऑब्जर्वेशंस, और ये हो गए नंबर ऑफ़ टाइम्स यानी कि ये टेन है फोर टाइम्स, ये ट्वेंटी है सेवन टाइम्स। ये बेसिक है, मैंने अपने कोर्सेज में भी हालाँकि आपको समझाया हुआ है। चलिए जी हम देखेंगे थर्टी कहाँ तक आता है। देखो फोर प्लस दिस सेवन कितना हो गया इलेवन, इलेवन प्लस ट्वेल्व कितना हो गया ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री से अब हमें अगर पूरा फिफ्टीन हम ऐड करेंगे वो तो ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी अगर हम ज्यादा करें वो तो ज्यादा हो जाएगा। तो इस फिफ्टीन से हमें क्या चाहिए बेसिकली सेवन चाहिए और एट हमें नहीं चाहिए, एट हमें नहीं चाहिए, ये सेवन चाहिए, ठीक है। यानी कि हम बता सकते हैं कि जैसे हम थर्टी पूरा करने के लिए आ गए, थर्टी थर्टी आइटम तक पहुँचने के लिए आ गए ना, ठीक है, तो हम चलते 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 यहाँ तक पहुँच, यहाँ तक इस वाले डब्बे तक, ठीक है। और इस फ्रीक्वेंसी के कॉरस्पॉन्डिंग जो हमें नंबर दिख रहा है, ऑब्जर्वेशन दिख रहा है, वो है फोर्टी। तो यही इसका आंसर हो। बताओ कोई शक, कोई मसला? तो आप बोलोगे सर बिल्कुल भी नहीं है। समझ में आया ना? चलो थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन लेते, ओके, एक और डिफिकल्ट क्वेश्चन लेते। यहाँ पे डायरेक्ट आपको गिवन है कि नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस है टोटल 75। अगर गिवन नहीं होती तो हम निकालते, कैसे निकालते? इन सारों को हम ऐड कर लेते, राइट। चलिए जी, तो अब हमें इसको तो ये बड़ी दिक्कत करता है, हाँ मिट गया। अब ये 75 डिवाइड बाई 2, 76 ही मान लो, 76 ही मान लो, तो क्या मिल जाएगा? आप बोलोगे sir thirty thirty eighth item, thirty eighth item. अब देखो आप 38 कहाँ तक आता है, देखो दो तो तीन हो गए पाँच, पाँच आठ तेरह, दस तेईस, और तेईस और बारह कितने हो गए थर्टीन प्लस ट्वेल्व कितना होता है भाई मेरे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव प्लस करेंगे सोलह, वो तो ज्यादा हो जाएगा, वो तो फोर्टी वन जाएगा, ठीक है। तो यानी कि या देखो यहाँ तक थर्टी फाइव आ गई, यहाँ तक थर्टी फाइव आ गई, लेकिन थर्टी एट कहाँ पे आ गए? थर्टी एट्थ आइटम तो यहाँ पे आता है, थर्टी एट्थ आइटम इस वाले डब्बे में आपको मिल रहा है, ठीक है। तो इसी के कॉरस्पॉन्डिंग, इसी के कॉरस्पॉन्डिंग हम क्या लेंगे, ये ट्वेंटी एट ले लेंगे, ये ट्वेंटी एट आंसर हो।
आई बात समझ? तो अब मैं आपको बेसिक फंडा बताऊँगा कि मैं ऐसा क्यों सोच रहा हूँ। देखो, मैं जो आपको ऐसे ये एडिशन बता रहा हूँ ना, ठीक है, आप जब बेसिक मेथड में जाओगे तो जो मैं यहीं पे ऐसे ऐसे कर रहा हूँ ऐड, तो इसको मैं, इसको हम कहते हैं क्युमुलेटिव फ्रीक्वेंसी अप्रोच, ठीक है। यहाँ पे मैं क्युमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकाल रहा हूँ, लेकिन निकालने की जरूरत नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ कि आप डायरेक्ट किस तरीके से सोच सकते हो, ठीक है। इसको कहते हैं बाय मेरे कलाकारी, ओके, आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट चलिए जी, एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। एज इट इज एग्जाम में आया हुआ है क्वेश्चन, कब? ये है जेएससी एग्जाम, ठीक है, 9 दिसंबर 2021, देख लेना, उठा लेना एज इट्स एग्जाम का क्वेश्चन। चलो हम देख लेते हैं, ठीक है ना। पहले एन निकालते हैं हम, एन निकालते हैं, एन कितना है? 30 तो 50 हो गए 80, 80 80, 160, 160 और 40 हो गए 200, एन 200 है। देयरफॉर हमें आइटम कौन सा चाहिए? हम बोलेंगे सर 200 अपॉन 2, यानी कि हंड्रेड आइटम, सौवा आइटम, ठीक है, जो भी आप कहो, ठीक है, सौवा आइटम। सौवा आइटम कहाँ पे आ जाएगा? देखो भाई मेरे, 30 आ गए 30, 30 तो 50 हो गए 80, और हमें कितने चाहिए? बोलोगे सर 20, इस 80 में से 20 चाहिए, लेकिन डब्बा तो यही है, ठीक है, यानी कि जो मीडियन होगा वो इस क्लास इंटरवल में होगा। इसमें हमें एक ही ऑप्शन दिख रहा है, 50 और 75 के बीच में हमें एक ही ऑप्शन दिख रहा है, इसको हम टिक करें। अदरवाइज आपको एक लंबी चौड़ी फार्मूला इसमें लगानी पड़ेगी, तब जाके आप एग्जाम में इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओ, ठीक है भाई मेरे, समझ में आया ना, मगज में आया ना? अच्छा, अगर आप बताओगे सर हो सकता है हमारे पास ऑप्शंस कुछ इस तरीके से हो, क्या ये है 56, फिर होगा 57, फिर होगा 58, फिर होगा 61, ये तो पूरे के पूरे इसी में आते हैं, फिर हम किस तरीके से कैलकुलेट, तो उसका भी एक तरीका है मेरे, ठीक है ना, ठीक है भाई मेरे, उसका भी एक तरीका है। देखो क्या, ये 30 आ गई, 30 तो 50 कितना हो गए 80, और हमें चाहिए अब 20, यानी कि इन अस, इस 80 में से हमें 20 चाहिए, इस 80 में से 20 चाहिए, ठीक है। और बेसिकली हमें ये 1/4 है, ये क्या है, ये 1/4 है, ये 1/4 हम निकालेंगे किसका, जो यहाँ पे गैप है, गैप कितना है 25, 25, 25 का हम 1/4 निकालेंगे और उसी को हम ऐड करेंगे किसके साथ, इस 50 50 के साथ, वही हमारा क्या होगा, मीडियन होगा, ठीक है, प्लस करेगी 50, तो आप जब देखोगे तो एग्जैक्ट ये निकल के आ जाएगा 56.25। जो क्वार्टाइल, परसेंटाइल, डिसाइल है, वहां पर भी यही तरीका काम करता है। अब यहाँ पे इन चीजों को समझो, आपको वहां पे ये जरूर काम में आ जाएगी, ठीक है। 100 कहाँ तक आता है, यहाँ तक 100 आता है, फिर इसके कॉरस्पॉन्डिंग में जाओगे इस ऑप्शन को विदाउट फार्मूला। चलिए जी, ये वाला क्वेश्चन बनाओ, ठीक है, ये ग्रेजुएशन लेवल एग्जाम में आया था, चलिए जी बनाओ। यहाँ पे एन है टू हंड्रेड, अभी आप देखो हंड्रेड आपका कहाँ तक है, ठीक है ना बेटा। चलिए जी अभी देखो फोर्टीन प्लस ट्वेंटी कितना होता है, thirty four, right. Thirty four plus forty two कितना होता है, आप बोलोगे sir thirty four plus forty two, तो आप बोलोगे ये आता है सेवेंटी सिक्स। अब आपको यहाँ पे चाहिए चौबीस, यहाँ पे है चौबीस और ये है मतलब चौबीस प्लस प्लस कितना है, चौबीस और तीस कितना हो गए, फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर। तो आप बोलोगे सर यहाँ पे चाहिए, ठीक है, यहाँ पे हम वैल्यू अभी हम कहाँ पर पहुँच गए, ये हंड्रेड हमें अभी यहाँ तक मिल रहा है, यहाँ तक अभी हमें, ठीक है। एक बात कंफर्म है कि जो मीडियन है वो इस क्लास में हो, इस क्लास में फॉल करेगा। जब हम ऑप्शंस की तरफ देखते हैं तो एक ही वैल्यू हमें मिलती है जो बिटवीन, जो बिटवीन कहाँ पे मिलती है, 440 से लेकर 450 में, ठीक है। तो मीडियन जो होगा भाई मेरे वो बड़ा होगा किससे, 440 से, और छोटा होगा वो किससे, 450, ठीक है। ऐसा एक ही ऑप्शन आपको सेटिस्फाई कर रहा है, दैट इज ऑप्शन करेक्ट. अब अगर ऑप्शंस यहाँ पे तो बहरहाल नजदीक नजदीक है, अब अगर इससे भी नजदीक होते तो आप कैसे करते, तो आप क्या काम करते, यहाँ पे गैप कितना है, टेन है, ठीक है। ये 440 तो लेते, ठीक है, ये वे टू में बता रहा हूँ, वे टू बता रहा हूँ, ठीक है। 440 तो लेते और प्लस करते आप, ये तो टेन है ना, ये इस टेन का कितना पार्ट हमने यहाँ पे इस फ्रीक्वेंसी में से कितना पार्ट लिया, पूरा तो 54 नहीं लिया ना, हमने कितना लिया 24, 24 की कमी पड़ रही थी 100 में, यानी कि इसका लेगी 24 अपान कितने में से लिया 50। यहाँ से आपको एग्जैक्ट आंसर मिला, लेकिन ऑप्शंस हमने देखे, हमने करेक्ट आंसर को यह है बाय मेरे अप्रोच। ओके, अब आपने देखा कितना ये, अगर आप देखोगे बेसिक मेथड इसी क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का जो आपने विद इन सेकंड्स में बनाया, ठीक है, इसी का देखो बेसिक अप्रोच ये वाला है, ठीक है। इसमें आपको क्या करना होता है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, जैसे जैसे मैंने मैंने आपको बोला, मैंने आपको क्या बोला, मैं फ्रीक्वेंसी को इस तरीके से ऐड करता और मुझे पता चला यहाँ पे सौ हो रहा है, और फिर मैंने आपको बताया यहाँ पे इस वाले सेक्शन, इस वाले इंटरवल में इसका आंसर होगा, वही इसका आंसर क्या रहा है। लेकिन हमें ये सब करना है, जो मैं इस तरीके से ऐड कर रहा हूँ वही चीज आप देखो, ये है चौदह, चौदह प्लस बीस, इस तरीके से चौदह प्लस बीस चौंतीस, बीस प्लस बयालीस, यानी फर्दर ऐड ये वाला है। ये जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी अप्रोच है ज़बानी वर्बली आपको सिखा रहा हूँ क्या करना है। ये है इसकी फार्मूला, चाहो तो इससे भी कर सकते। चलिए।
ये वाला कैलकुलेट आपको मीडियन करना। अब आपको पता है एन है वन वन, या तो आप वन सिक्सटी मानो या तो वन वन सिक्सटी टू मानो। चलो ठीक है, मैं एन को वन सिक्सटी मान लेता हूँ बाय अप्रॉक्सीमेशन, ठीक है। तो इसका अगर मैं हाफ करूँगा वो क्या होगा, तो आप बोलोगे सर हाफ इसका डायरेक्ट में बताओगे एटीथ आइटम या एटी फर्स्ट आइटम, एटीथ आइटम जो होगा हमारा वही हमारा मीडियन होगा। कहाँ तक एटी आ जाएगा? अब देखो भाई मेरे, twenty two plus thirty eight कितना होता है, सिक्सटी, सिक्सटी प्लस यहाँ पे मुझे चाहिए ट्वेंटी और यहाँ पे हालाँकि ये है ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। यानी कि मैं कहूँगा, मैं कहूँगा जो मीडियन होगा वो तीस बीस के नज़दीक होगा, बीस और तीस के बीच में होगा, लेकिन बीस के थोड़े नज़दीक, ठीक है। बीस और तीस के बीच में हमें एक ही वैल्यू फाइंड दिख रही है और ये क्या हो जाएगा, ये होगा बीस के नज़दीक, क्योंकि हम छोटी वैल्यू ले रहे हैं, बड़ी वैल्यू छोड़ रहे हैं इस फोर्टी सिक्स में। इस चीज़ का ख्याल रखें, ओके। चलो जी, ये वाला आंसर हो। अदरवाइज आप क्या काम करते, अगर और ज़्यादा नज़दीक हो, सपोज यहाँ पे ट्वेंटी फोर पॉइंट समथिंग है और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव होता, ट्वेंटी सिक्स, तब क्या करते, कोई मसला नहीं, ये ट्वेंटी लेते लवर प्लस करते, ठीक है। क्या कितना लिया हमने यहाँ पे ट्वेंटी, ये वाला ट्वेंटी हमें जरूरत पड़ा, ठीक है। कितने में से लिया, इस फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स, और ये वैल्यू ये ट्वेंटी अपॉन फोर्टी सिक्स किस पार्ट का लेना है, टेन पार्ट का जो डिफरेंस है, बस। तब आपको यहाँ पे प्रिसाइज बराबर एग्जैक्ट वैल्यू मिलती है, ठीक है, एग्जैक्ट वैल्यू, लेकिन करने की जरूरत नहीं है, कर रहा हूँ बस, बात खत्म। हम्म, चलिए ये वाला सवाल बनाओ, मीडियन निकालना है। अब आपको अंदाजा हुआ होगा कैसे कर, यहाँ पे सब फर्स्ट ऑफ ऑल आप एन देखोगे कितना है, बोलोगे सर फिफ्टी, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स, fifteen point six अगर यहाँ पे एन की वैल्यू है तो एन बाई टू कितना होगा, आप बोलोगे सर पॉइंट सिक्स बाई टू यानी कि सेवन पॉइंट एट। अब आप देखो सेवन पॉइंट एट कहाँ तक आता है, सेवन पॉइंट एट कहाँ तक आता है, दो तो पाँच हो गए सात, यहाँ से लेना पॉइंट एट यानी कि ट्वेंटी से थोड़ा ज्यादा आंसर जो होगा, आंसर जो होगा वो होगा ट्वेंटी से थोड़ा ज्यादा, थोड़ा ज्यादा, यानी कि, यानी कि मैं कहूँगा लगभग ट्वेंटी वन प्लस इसका आंसर होगा अप्रॉक्स। अगर ऑप्शंस होते हम एक सेकंड में इसको, आई बात समझ? हम्म, यहाँ पे कितना लेना था आपको, जीरो पॉइंट एट, आई बात समझ? चलिए।
नेक्स्ट ये वाला सवाल बनाओ, ये तो बना के, ये है मोड का सवाल। मोड में हम क्या करते हैं, मोड का मतलब होता है भाई मेरे maximum frequent, maximum frequency, maximum frequency जिस आइटम की, उस क्लास को या उस आइटम को मॉडल क्लास, वही मोड कहलाता है। उस पर बेस्ड एक क्वेश्चन है, डायरेक्ट हम कंसेप्ट चालू करेंगे। आप मुझे बताओ मोड क्या होगा इसका, मोड क्या होगा, मोड इस क्वेश्चन के क्या होगा, एक लाइन में आंसर। आप बोलोगे सर हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी कहाँ पे, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी तो यहाँ पे है, मोड होगा 23, तो डायरेक्ट हम 23 को आंसर करेंगे, कितना हो जाएगा 23। इसी को हम क्या कहते हैं, तो हम मॉडल क्लास भी। आगे आगे अब आप देखोगे MATHS में और कितने डिफिकल्ट क्वेश्चन में आपको कराऊँगा, आप सेकंड्स में आंसर दे दोगे, राइट। भाई साहब, मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अब आपने देखा कि मोड आप यहाँ पे इजीली कैलकुलेट कर सकते हो, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी देखकर आप टिक कर सकते हो टेबुलर फॉर्म वाले क्वेश्चन। लेकिन यहीं पे अगर आपको ग्रुप या हम कहेंगे कंटिन्यूअस फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन आएगी, तब तो ये डिफिकल्ट फॉर्मूला आपको रखनी पड़ेगी, फिर तो आप फंस जाओगे, फिर क्या करोगे, ठीक है, फिर तो बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। लेकिन घबराना नहीं है, मैं अभी जिंदा हूँ तो मैं आपको इस, ठीक। तो अभी आपने, आपको मैंने बोला कि मोड का मतलब क्या होता है, maximum frequency, maximum frequent item जो होता है मोड कहते हैं। तो यहाँ पे मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी देखो तो आप बोलोगे सर 28 है, इसको हम F1 कहते हैं यूजुअली फॉर्मूला, ठीक है। और इससे बिल्कुल पहली वाली फ्रीक्वेंसी जो होती है उसको हम F0 कहते हैं, और इसके बिल्कुल बाद वाली फ्रीक्वेंसी उसको हम F2 कहते हैं। बेसिकली फंडामेंटल कंसेप्ट ये है कि हम सिर्फ इन्हीं ती, ये तीन चीजें अगर हमें पता होगी, हम इसी तीन चीजों को देखकर मोड निकाल सकते हैं। This is basic fundamental concept, ठीक। अभी हमें मैक्सिमम फ्रीक्वेंट आइटम मिल रहा है 28। अगर हमें कोई पूछेगा कि भाई साहब मोड कितना होगा, मोड कितना होगा, तो हम कहेंगे मोड जो होगा वो मस्ट लाई करेगा in between, in between what, mode जो होगा वो होगा बिटवीन 50 टू 60 इंटरवल। 50 टू 60 के इंटरवल में हमें एक ही ऑप्शन दिखता है, ऑप्शन बी टिक करेंगे। ये जेएससी का आया हुआ क्वेश्चन, चेक कर लेना। लेकिन अब आप बोलोगे सर हो सकता है ऑप्शंस इतने दूर दूर ना हो, थोड़े नजदीक भी हो सकते हैं ऑप्शंस, तब क्या करेंगे? मैं कहता हूं कोई मसला नहीं, तब भी हम इस फार्मूला के बगैर इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। कैसे? देखो भाई, ये जो मेथड है ये मैं लाया हूं फ्रीक्वेंसी डायग्राम या हम कहेंगे graphical method of mode, right. अभी तक आज की डेट में एसएससी में भी सेंट्रल टेंडेंसी के इससे क्वेश्चंस आते हैं, बड़े बड़े टीचर्स ने पढ़ा है, और किसी भी टीचर ने आपको आज तक ये तरीका बताया।
ठीक है? नहीं पढ़ा सकते भाई, उनको रटी रटाई ट्रिक्स। लेकिन कहाँ से मैंने निकाला है तो समझो। फ़िलहाल मैं आपको पहले ट्रिक बताऊँगा, फिर मैं आपको बताऊँगा इसका बेसिक कंसेप्ट आया कहाँ से। ओके, चलिए जी। हमें मैक्सिमम फ्रीक्वेंट क्लास देखना है, वो क्या है? 28 28 यहाँ पे ही मैं मान लेता हूँ, यहाँ पे ही मैं मान लेता हूँ क्या है भाई मेरे 50 और यहाँ पर मैं मान लेता हूँ ये 60 कौन 50 और 60 ये वाला, ठीक है? 50 और 60 मैंने मान लिया। ओके जी, इसका अगर हम देखेंगे फ्रीक्वेंसी कितना है, इसका अगर हम देखेंगे फ्रीक्वेंसी कहाँ तक हमें जाना है, आप बोलोगे सर 28 तक, मान लेता हूँ 28 यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे मैं मान लेता हूँ 28 है। ओके, इतना आपने समझा? एक मिनट में इसको रफ करता हूँ। हाँ जी, 28 यहाँ पे, लेकिन इससे पहले वाला क्या है? 16 है, इससे पहला वाला लगभग यहाँ पे 16 है, यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे ये वाला पॉइंट, और इससे बाद वाला प्रोसीडिंग क्लास जो है, इससे बाद वाला क्लास F1 के बाद F2 जो सक्सेसर क्लास है वो क्या है? 15 बराबर यहाँ पे इस, अब देखो कुछ कुछ लगभग यहाँ पे आ जाए। अच्छा, अगर मैं इसका बीच सेंटर करूँगा तो आप बोलोगे सर कुछ कुछ यहाँ पे आता है 55। अब देखो ये वाला पॉइंट इस वाले के साथ जोड़ो और ये वाला पॉइंट इस वाले के साथ जोड़ो, जोड़ दिया? हाँ जी। अब ये जो पॉइंट आ यहाँ पे जो इंटरसेक्ट उन्होंने किया, यहाँ से आप परपेंडिकुलर डालो, ठीक है, लगभग लगभग कुछ आ जाएगा परपेंडिकुलर। और यहाँ पर जो ये पॉइंट होगा यही तो हमारा मोड होता है, यही हमारा मोड। आई बात समझ? अब आपको पता चला कि मोड क्या है, 55 से थोड़ा सा कम, 55 से थोड़ा सा कम वाला ऑप्शन। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊँ, अगर यहाँ पे ये वैल्यू 15 होती, यहाँ पर भी ये वैल्यू 15 होती, तब जो मोड होता वो एग्जैक्ट हमारा 55 आता। क्यों आता है? मैं आपको इसका लॉजिक बताऊं, ठीक है, लॉजिक बताऊं। जब हम फार्मूला में पुट करते तो हमें ये वैल्यूज ये बैलेंस करता, ये इस क्लास को बैलेंस करता, बराबर दो तोड़ देता। लेकिन अब मसला ये है कि यहाँ पे 16 है, यहाँ पे 15 है, जहाँ जहाँ पे वैल्यू ज्यादा है, जहाँ पे फ्रीक्वेंसी ज्यादा है ना, मोड वहाँ की तरफ लाई करेगा, टिल्ट करेगा, ठीक है, टिल्ट करेगा। यहाँ यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में वैल्यू ज्यादा है ना, तो ये यहाँ की तरफ टिल्ट करेगी, यानी कि 55 से थोड़ा सा ज्यादा, यानी कि ये नजदीक होगा इस 50 को और दूर होगा इस 60। आई बात समझ नहीं आई? कोई मसला नहीं, इसी तरीके से अब ये कहाँ से आया है? मैंने आपको बताया कि मोड हम कुछ तरीके से निकालते हैं। ये हम प्रोग्राम मैंने आपको अपने लेक्चर्स में पढ़ा है, ठीक है।
इस तरीके से। अब ये हाईएस्ट फ्रीक्वेंट क्लास है, तो हम क्या करते हैं, यहाँ से इसको ऐसे जोड़ते हैं और यहाँ से इस पॉइंट को ऐसे जोड़ते हैं और इस पॉइंट से नीचे परपेंडिकुलर डालते हैं और ये ये जो पॉइंट होता है ये हमारा मोड। बोलो बेसिक लेक्चर्स में मैंने बताया कि लेकिन ये जो इतना वाला सिस्टम है, इतना वाला सिस्टम, हमें तो ये सब चाहिए नहीं। हमें बेसिकली सिर्फ और सिर्फ तीन ही क्लासेस चाहिए। हमें क्या चाहिए? एफ वन चाहिए, एफ नॉट चाहिए और एफ टू चाहिए, ठीक है। इसीलिए मैंने शॉर्टकट किया ताकि अब 10 सेकंड्स में ग्राफ को इमेजिन करो, बनाओ और क्वेश्चन को सॉल्व करो। बात आई समझ? चलिए ये ये सवाल मुझे सॉल्व कर, वैसे मैं आपको बताऊँगा यहाँ पे है 18, ठीक है। जो मोड होगा वो इस क्लास इंटरवल में होगा, तो इस क्लास इंटरवल में 300 टू 400, 300 टू 400, यानी कि ये ऑप्शन नहीं हो सकता, ये वाला ऑप्शन नहीं हो सकता। बच गए ऑप्शन दो। अब यहाँ पे 12 है, यहाँ पे बड़ा कौन सा है, बड़ा कौन सा है? आप बोलोगे 16, 16 और 16 की कॉरस्पॉन्डिंग क्या है? 400, ठीक है। यानी कि 400 के नजदीक होगा और 300 से दूर होगा। जो मोड वैल्यू होगा, जो मोड वैल्यू होगा वो क्या होगा भाई मेरे? वो होगा नियर टू 400, 400 के नज़दीक होगा। 400 के नज़दीक इन दो ऑप्शन कौन सा है? तो आप बोलोगे सर सिर्फ और सिर्फ 307। चेक करो, बात आई समझ? अच्छा अब बोलोगे सर नहीं, आप हमें बताओ ग्राफिकल तरीका, ग्राफिकल तरीका। चलो मैं आपको मैं आपको बताता हूँ। हो गया ये, कितना हो गया? हाँ जी हो गया, ठीक। तो मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ यहाँ पे हम 300 रखें, ठीक है। यहाँ पे 325 रखें, यहाँ पे हम 350 रखें, ओके, ठीक है ना भाई मेरे। और यहाँ पे हम क्या काम करते हैं, क्या हो गया? हाँ ठीक है, कोई मसला नहीं। यहाँ पे हम क्या काम करते हैं, 375, यहाँ पे 400 रखें, ओके ओके जी। अब ये है 300 से 400 कितना चढ़ना है, 18 चढ़ना है। ये मैंने गलत बनाया, नीचे की इस तरीके से रखेंगे। यहाँ पे मैंने 10 मान लिया, यहाँ पे मैं 12 मानता हूँ, यहाँ पे मैं 14, यहाँ पे मैं 16, यहाँ पे 18, यहाँ पे मैं मान लिया मैंने खुद ही, ओके। यहाँ से मैं इस पॉइंट पे 300 मान रहा हूँ और इस पॉइंट पे मैं 400 मान रहा हूँ, ठीक। अब इस क्लास से पहले फिलहाल मुझे चढ़ना है कितना, 18, यहाँ पे मुझे चढ़ना है इस में आ गया 18 स्टेप, ठीक। और इससे पहले देखो कितना है, 12, यानी कि यहाँ पे हम एक मार्क मारेंगे और इसके बाद में कितना है, 16, यानी कि इसके कॉरस्पॉन्डिंग हम यहाँ पे ये मार्क मारेंगे। फिर हम इसको जोड़ेंगे, देखो।
जोड़ लिया इसको इसके साथ और इसको जोड़ लिया इसके साथ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये इंटरसेक्ट हो रहा है, आप अगर अच्छी नज़र से भी देखोगे, मेरी तो गंदी नज़र, तो आप देखोगे ये आधे से इस वाले पार्ट में, अगर ये 300 है, ये 350 है और ये 350 और 400 के बीच आ रहा है। एक ही ऑप्शन ऐसा है, है कि नहीं है, उसको आप टिक करो, ठीक है। कौन पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट क्या है, ये तो हमारा यहाँ से मैंने ये चीज निकालनी सीखी, ओके। बस थोड़ा सा सोच, जब सोच कुछ काम निकल। चलिए जी, अब हम आते हैं वाइटल STATISTICS. पहला ही क्वेश्चन मैंने आपसे आपको दिया है यहाँ पे एफ डबल ए एग्जाम का, जो कि हमारे एग्जाम में आया था और किसी किसी बच्चे का ये क्वेश्चन गलत हुआ। हालांकि मैंने पिछले साल भी पढ़ाया था, 2021 में भी पढ़ाया था और 2000 जो रिसेंटली क्रैश कोर्स कराया है वहां पर भी क्वेश्चन दिखाए हैं कैसे हम अप्रोक्सीमेटली हम विद इन 5 टू 6 सेकंड्स में सॉल्व करते हैं, ओके। चलिए बेसिकली हमें क्या बताना है कि मोर्टेलिटी रेट हमें बताना है जो लोग डेंगू डेंगू से मर गए, तो डेंगू पढ़ते आधे आधे डेंगू पढ़ते, तो आपको जो खुश करे वो पढ़ो, ओके। तो पॉपुलेशन टोटल इतनी सी और इतने मर गए, ओके। हमें पर थाउजेंड हमें पर थाउजेंड निकालने, ओके जी। चलिए जी, टोटल कितने थे आप बोलोगे sir one seven two five nine eight zero इतने मर गए, कितने में से, इतने में से one three five double zero और उसके बाद है फाइव और फिर है फोर टाइम्स, ओके। बोलोगे सर इतने, और हमें पर थाउजेंड, तो क्या करोगे, ऐसे काटने बैठोगे? नहीं। अब देखो तीन जीरो से तीन जीरो काट गए, हो गया ये काम। अब देखो कलाकारी, अब देखो कलाकारी क्या करनी। देखो ऊपर कितने डिजिट, एक दो तीन चार पाँच छः सात, नीचे कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। काटो पाँच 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 को इग्नोर करो या इग्नोर, पाँच पाँच डिजिट, बचा क्या हमें, बोलोगे सर बचा सेवनटीन और उसको हमें डिवाइड करना है थर्टीन से, करो थर्टीन वन जार थर्टीन और बचा कितना है चार। अब चार थर्टीन से नहीं कटेगा, यहाँ पे पॉइंट आएगा, यहाँ पे जीरो आएगा, थर्टीन थ्री जार, अब बोलोगे सर थर्टी नाइन, और ये आगे चलता रहेगा, ठीक है। लेकिन फिलहाल हमें ये वाला आंसर मिल गया अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेटली आंसर क्या मिला 1.3। 1.3 की क्लोज कौन सा आंसर है, कौन सा ऑप्शन है, आप बोलोगे सर 1. पॉइंट, ठीक है। 1.28 भी बी, तो 1.28 का मतलब भी क्या होता है 1.3। आई बात समझ? एक सेकंड का काम था, कुछ नहीं। बहुत सारे लोग इस तरीके काटने भी डिविजिबल, भाई क्यों, किसने कहा, प्रोसीजर तो है। चलिए ये वाला बनाओ।
कहता है if there were 196413 students in the final year of a secondary school 2020, then the number of cohort of school that started first year of secondary school was this. Calculate retention rate. Retention rate हमें बोलना है। देखो इसका मतलब है पहले स्कूल में इतने आते थे, पहले इतने लोगों ने एडमिशन, फिर कंटिन्यू एंड तक इतने रहे। किस साल में? 2020, ठीक है। हमें रिटेंशन रेट बताया पता नहीं, यानी कि कितने टिक गए वहाँ पे, रेट बताएँ। जेएससी का क्वेश्चन, जेएससी का क्वेश्चन है और ये परसेंट में निकालना है, यानी कि हमें पर हंड्रेड ये भी। ओके, चलिए जी, क्या है हमें, हम सिंपल करेंगे 196, ये इस तरीके से 196413 divided by what 262960 96, ये हमें क्या निकालना है पर हंड्रेड, क्योंकि परसेंटेज में। अब देखो ये जीरो से ये जीरो, ठीक है, ऊपर कितने 1 2 3 4, नीचे 1 2 3 4। नहीं नहीं नहीं, ऐसा मत करो, ये तो पाप लगेगा। इसको यहाँ पे काटो ही, तो यहाँ पे काटो ही। देखो भाई मेरे, 1 2 3 4, बस काट लो, भूल जाओ। 1 2 3 4, भूल जाओ, भूल गए? हाँ जी भूल गए। अब इसको यहाँ से काट लेते, 2 से काट लो, यह हो जाएगा 50 बार, 2 से काट लो ये, ठीक है। तो 19 इंटू फिफ्टी कितना होता है, 19 इंटू फिफ्टी, नाइनटीन फाइव ज़ार होता है 95 और 0, ओके। इसको हमने डिवाइड करना है 13 से, इससे 13 से। देखो 13 इंटू सेवन कितना होता है, 91 होता है, ठीक है। अब 0 नीचे आ जाएगा और यहाँ से 4 और thirteen into three, thirteen into three, thirty nine. तो यहाँ पे हमें ये लगभग आंसर मिल, ठीक है, हमें आंसर मिल रहा है 73। लेकिन ये 73 क्या है, ये अप्रोक्सीमेट आंसर है, अप्रोक्सीमेट। तो 73 के क्लोज हम ऑप्शन देखेंगे कौन सा है, गंदी नजर देखेंगे बी पार्ट, ऑप्शन बी। अब बताओ 10-10 सेकंड आपको लग जाएगी, ये आपको यहाँ ऐसे ऐसे करा रहा हूँ जस्ट मैं आपको समझाने के लिए, ओके। चलिए जी, ये वाला सवाल बनाओ, calculate child ratio with the help of data. Child and womens का हमें रेशियो फाइंड आउट करना है, ठीक। तो कीजिए, तो कीजिए, क्या बताया मैंने कि भूल जाओ लास्ट के डिजिट कितने, पाँच पाँच को भूल जाओ, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4। अब हमें इसका रेशियो निकालना है, यानी कि रेशियो का मतलब 28 और 238 का रेशियो निकालो, ठीक है। आप इसको इस तरीके से भी रेशियो निकाल सकते हो क्योंकि यहाँ पे डेसिमल में है ना, यानी कि इसको मतलब हमें डिवाइड करना है, तो 28 को हमें डिवाइड करना है 238 से, क्या करोगे, ये तो कटेगा नहीं, ज़ीरो पॉइंट करोगे तो यहाँ पे ज़ीरो, तो टू थर्टी एट वन हज़ार टू थर्टी एट, तो यानी कि ज़ीरो पॉइंट के बाद वन आ जाएगा, पॉइंट के बाद वन आ जाएगा, तो एक ही ऑप्शन में पॉइंट के बाद वन है, टिक करोगे। अब अगर आगे भी दो ऑप्शन उसके एक के बाद वन होगा तो आगे कर लेते, ठीक है, तो क्या कर लेते, आगे कर लेते, तो यहाँ पे क्या बचता, फोर्टी टू बचता है ना, फोर्टी टू बचता, नहीं कहाँ फोर्टी, कैसे फोर्टी बचता, जरा दस में से आठ की तो दो, सात में से चार, हाँ फोर्टी टू बचता। देन उसके बाद यहाँ पे जीरो उतरता, टू थर्टी एट को अगर हम डबल करेंगे तो फोर्टी एट से ज़्यादा हो जाए, फोर ट्वेंटी से ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि फिर से वन से ही मल्टीप्लाई, ठीक है, तो टू थर्टी, फिर से कुछ ना कुछ रिमाइंडर आ जाता है यहाँ, लेकिन फिलहाल ज़ीरो पॉइंट वन वन हमें मिल रहा है ऑप्शन डी में, ठीक है, ऑप्शन डी ऐसा आंसर। बताओ क्या मुश्किल। हम्म, चलिए एक और जेएसए का सवाल है, उठाओ और फोड़ दो इस क्वेश्चन को। मेरे जो स्टूडेंट्स होंगे पढ़ाए हुए वो तो ऑलमोस्ट करते होंगे क्वेश्चन, सारे के सारे क्वेश्चन। चलो ये वाला बना, calculate literacy rate with the help of following data. Literate इतने हैं और टोटल इतने हैं, लिटरेसी रेट हमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है। पता भाई मेरे, इसको हम अप्रोक्सीमेटली क्या हम नहीं लिख सकते four hundred sixty four, four six आप लोग इसे मान लिख सकते, इसको हम इतना ही मान लेंगे सेवन सिक्स परसेंट में बताना है तो हम हंड्रेड से मल्टीपल, जीरो से जीरो खत्म, चार से ये कट जाएगा, चार ग्यारह चौवालीस, चार छः चौ, चार का चार, चार नौ एक सौ सोलह ज़रब दस कितना होता है, ग्यारह सौ सोलह, ग्यारह सौ साठ, डिवाइड करना है उन्नीस, ठीक है, उन्नीस छः कितना होता है, एक सौ चौदह, ठीक है, एक सौ चौदह, और यहाँ पे यानी कि सिक्सटी, सिक्सटी, तो यहाँ पे अब कितना बच गया, नहीं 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 नहीं, एक मिनट, ये मिटता नहीं है यहाँ, एक सौ सोलह ही मान लो, यहाँ पे मिटता ही नहीं है। एक सौ सोलह को हम डिवाइड करेंगे उन्नीस से, ठीक है, कितने टाइम्स, आप बोलोगे सर सिक्स टाइम्स चला जाएगा, ठीक है, सिक्स टाइम्स, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक सौ चौदह आ जाएगा, ठीक है, फिर यहाँ पे टू रिमाइंडर बच जाएगा, और यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा, यहाँ पे जीरो, नाइनटीन वन हज़ार नाइनटीन, फिर वन बच जाएगा, तो करने की जरूरत नहीं है। इस सिक्स पॉइंट वन आ गया, ये तो इतने की वैल्यू आ गई सिक्स पॉइंट वन, मल्टीप्लाई भी तो सिक्स पॉइंट वन को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे टेन से, वो बन जाएगा सिक्सटी वन प्लस आंसर आ जाएगा, सिक्सटी वन के आसपास, एक ही ऑप्शन है आंसर। देखा, कुछ नहीं करना होता, आई बात समझ।
चलिए ये वाला सवाल बना, लीनियर इक्वेशंस। लीनियर इक्वेशंस पे सवाल है। तो मैंने आपको बताया, मैंने आपको पढ़ाया भी है, एक होता है सब्स्टिट्यूशन मेथड, एलिमिनेशन। हो सकता है आप इससे फंस जाओ, तो इससे भी खतरनाक मेथड है क्रॉस मल्टीप्लाई, जो मैंने आपको बताया अपने लेक्चर्स, आप इसको स्किप करो। पैराडाइज एकेडमी मेरे एप्लीकेशन का नाम है। मैंने क्रैश कोर्स में क्या बताया था, आप इसको स्किप करो। लेकिन स्किप क्यों करें अगर हम इसी चीज को गंदी नजर से देखकर कोई बहुत अच्छी चीज निकाले, वो हमने निकाल दी। क्या हमें करना है, देखो आपको सबसे पहले x की वैल्यू अगर फाइंड आउट करनी है तो x को छुपा लो। छुपाया x को, बोलोगे सर हाँ छुपाया। वहां पे अब क्या बचे, एक दो तीन चार बचे, ठीक है। तो आपने क्या करना है, यहां से फायर चलाना है, इस तरीके से गोली चलानी है। Two into twenty two, sorry sorry हाँ, टू इंटू ट्वेंटी टू कितना होता है आप लोग फोर, माइनस करना है इस, इस तरीके से। फाइव इंटू थर्टीन क्या होता है, सिक्सटी फाइव, डिवाइड करना है, फिर डिवाइड क्या करना है आपको, डिवाइड पे आपने वापस आना है और इनका करना है, ठीक है। नीचे से पहले तीन पचे पंद्रह माइनस करना है चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, तीन पचे पंद्रह, चार दूनी आठ। आई बात समझ? हाँ जी आ गई। चलिए जी, और इसको हमें आगे जो ऊपर वाला है इसको हमें आगे माइनस लगा, इस बात का ख्याल रखना। क्या आ जाएगा यहाँ पे, ये ट्वेंटी वन बाई सेवन यानी कि x की वैल्यू थ्री निकल के। इसी तरीके से हम y की वैल्यू फाइंड आउट, क्या y की वैल्यू फाइंड आउट। जब y की बात हो रही तो y को चोरी रखो, रखा, क्या करना है यहाँ से फायर चलाना। थ्री टू इंटू ट्वेंटी टू कितना होता है, sixty six minus four into thirteen कितना होता है, फिफ्टी, ओके डिवाइडेड बाई। फिर क्या करना है, ये जो कांस्टेंट होते हैं ना ये वाले, इनको भूल जाओ, इन दोनों को करो, ठीक है। तीन पचे पंद्रह माइनस चार दूनी आठ, चार दूनी आठ कितना आ जाएगा आप बोलोगे सर फोर्टीन अपॉन में सेवन। यहाँ पे आपको आगे माइनस वाइनस नहीं लगा, आई बात समझ, यहाँ पे आपको माइनस बिल्कुल भी नहीं लगाना है, ठीक। कितना आ जाएगा y की वैल्यू। अब ये सेकंड्स में हुआ लेकिन मुझे समझाने में बेसिकली टाइम लग रहा है। डायरेक्ट इसका वैल्यू इलेवन इंटू क्या करना है, यहाँ पे हमें क्या आ गया था अंदर, ये ये माइनस इक्कीस आ गया था ना, माइनस इक्कीस इंटू बाहर का माइनस ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। यानी कि इलेवन इंटू थ्री एक्स की value plus seven into two y की वैल्यू कितना आ जाएगा, थर्टी थ्री प्लस करेंगे फोर्टीन, कितना आ जाएगा फोर्टी फाइव क्वेश्चन का आंसर।
ना कोई मेथड ना कुछ। क्या किया मैंने? मैं इनको और इनको, ये क्या ये है बी वन ये क्या है, ये है सी टू ये एक्चुअल में मैं ये फार्मूला अप्लाई कर रहा हूँ, लेकिन आप ये याद ही नहीं रख सकते, कोशिश करके देख, आपको कभी ये याद नहीं जाए। आप कितने भी इंटेलिजेंट हो, आप याद बिल्कुल भी नहीं रख सकते। ठीक है? बस ये तरीका सबसे बेस्ट है। चलो एक और सवाल हम सॉल्व करें। करें? चलिए जी, क्या करना है हम x का वैल्यू निकालेंगे, x की वैल्यू, x की वैल्यू किस तरीके से निकालेंगे, इसको इसके साथ, इसको, ठीक है, माइनस आगे रखेंगे, तीन सत्ते इक्कीस, सॉरी पाँच तिया पंद्रह, नहीं नीचे से तीन सत्ते इक्कीस माइनस पाँच तिया पंद्रह, हम्म, तीन सत्ते इक्कीस पाँच तिया पंद्रह डिवाइडेड बाई यहाँ से तीन पच्चे पंद्रह चार तिया बारह, हम्म, तीन पच्चे पंद्रह चार तिया बारह आ जाएगा, माइनस करना है, इक्कीस से पंद्रह गए कितने रहेंगे तो आप बोलोगे छः और आगे माइनस है, आगे माइनस है, यानी कि minus six is equal to is equal to two, ठीक है। ये x की वैल्यू निकली, ये क्या निकली, हमें x की वैल्यू निकली। Y की वैल्यू बताओ, y की वैल्यू बताओ, y को चोरी रखना है, y को हमने चोरी रखना है, y को छुपाओ, छुपाया, चलिए जी, तीन सात इक्कीस चार तिया बारह, ठीक है, इक्कीस में से बारह निकाले कितने, इक्कीस से दस तो ग्यारह, ग्यारह में से और दो फिर नौ रहेंगे। जल्दी दिमाग में ही मैं कर रहा हूँ, ठीक है। और नीचे हमें क्या आ जाएगा, नीचे तो डिफरेंस थ्री ही आ रहा है, यानी कि y क्या मिलेगा, थ्री मिल जाएगा। बस अब हम यहाँ पे इसको ठीक तो पुट करेंगे इलेवन इंटू यहाँ पे ये माइनस टू है, कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे minus two minus twenty two plus twenty into three, twenty into three कितना होता है, आप बोलोगे सर सिक्सटी, माइनस करेगी थर्टी, क्या आ जाएगा जीरो के ये जीरो क्या है आंसर है ऑप्शन, ठीक है। सेकंड्स में, सेकंड्स में। अच्छा, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से क्वेश्चंस आपको परेशान करते हैं एरिया बेस्ड, जहाँ पे आपको एरिया निकालना होता है, कभी नॉन कोलिनियर कभी कोलिनियरिटी आपको चेक करनी होती है। तो इसके लिए भी बहुत सारे तरीके हैं, जैसे कि आप देख सकते हो, एक होता है फार्मूला एरिया बेस्ड मेथड, दूसरा होता है डिटर्मिनेंट मेथड, और तीसरा मेथड मैंने आपको बताया था जैसे कि क्रॉस प्रोडक्ट है, क्रॉस प्रोडक्ट मेथड है, ठीक है, जो कि मैं एक ट्रिकी मेथड है, उससे भी बहुत फास्ट हो जाता है, जो मैंने आपको अपनी क्रैश कोर्स में पढ़ाया हुआ है, ठीक। लेकिन उससे भी ज्यादा हम निकाल, उससे भी जल्दी हम निकालेंगे। देखो एक कोऑर्डिनेट हमारे पास है टू, टू कामा, दूसरा एक कोऑर्डिनेट या वर्टेक्स है हमारे पास थ्री कामा माइनस वन, और तीसरा है हमारे पास माइनस थ्री कामा थ्री।
ठीक है? इनमें से हमें क्या करना होता है, ये बेसिकली शिफ्टिंग वाला मेथड हम इसको कहते हैं। इनमें से हमें किसी एक कोऑर्डिनेट को ज़ीरो ज़ीरो बनाना है, ठीक है? यानी कि ये अगर ग्राफ है, कहीं पे ये वर्टेक्स है ट्रायंगल का, ये इसको मैं बेसिकली यहाँ ओरिजिन पे बताता हूँ, ठीक है? ये है इसमें कलाकारी, आप उतना मत सीखो, बस आप याद रखो किसी भी एक कोऑर्डिनेट को हमें ज़ीरो बनाना है। तो हम इसको ज़ीरो ज़ीरो बनाएँगे, अगर हम इसको ज़ीरो ज़ीरो बनाएँगे तो कैसे बना सकते हैं? आप लोग इसे ये टू है तो इसको माइनस टू करेंगे, ये फोर है तो इसको माइनस फोर करेंगे। लेकिन जो काम आपने यहाँ पे किया वो यहाँ पर भी करना है, यहाँ पर भी। सो थ्री में से माइनस टू निकालेगी तो कोऑर्डिनेट क्या बच जाएगा? आप बोलोगे सर वन माइनस वन से माइनस फोर निकालेगी तो आप बोलोगे माइनस ठीक है। फिर यहाँ पे आप देखो, आप बोलोगे माइनस थ्री से ये माइनस टू निकालेगी तो आप बोलोगे सर माइनस फाइव रहेगा, और थ्री में से माइनस फोर करेगी तो आप बोलोगे सर माइनस वन रहेगा, ठीक। इतना आपको समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात है। फिर हमें क्या करना है, अंदर वालों का अंदर वालों के साथ multiply, minus five into minus five कितना होता है, आप बोलोगे सर ट्वेंटी फाइव, ठीक है, माइनस करेंगे वन इंटू माइनस वन, ठीक है, वन इंटू माइनस वन, इन दोनों का प्रोडक्ट, और उसका करेंगे आधा, ठीक। क्या करेंगे, mine twenty five minus minus plus, यानी कि वन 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 ज़ार वन। बात आई समझ? हम्म, बात समझ आई? बोलोगे सर देखो मैं समझा, फिर मैं समझाता हूँ। ये ट्वेंटी फाइव जो आपको इससे हमें सब्ट्रैक्ट करना है इन दो प्रोडक्ट, यानी कि वन इंटू माइनस, बात आई समझ? वन वन ज़ार one minus minus plus, so twenty five one कितना हो गया twenty six, twenty six upon two that means thirteen, thirteen square units इस आंसर है। अच्छा, कभी आपको ये वैल्यू जो होगा, एरिया जो होगा, ये नेगेटिव में होगा, लेकिन याद रखना एरिया कभी भी नेगेटिव में नहीं होता, तो आप पॉजिटिव ही कंसिडर, ठीक। चलिए ये वाला बनाओ, बनाओ भाई, किसी एक वर्टेक्स को हम जीरो बनाएँगे, हमें दिख रहा है आसान से, हमें दिख रहा है ये वाला, ठीक है, इसी को हम बना लेंगे, इसी को हम बना लेंगे। यहाँ पे माइनस चार लिखेंगे, यहाँ पे माइनस पाँच लिखेंगे, तो जीरो और जीरो हमारा काम हो गया, वर्टेक्स बन गई जीरो। लेकिन माइनस चार पहले से, तो यहाँ से भी छः में से माइनस चार गई तो दो रहेगा, ठीक है, और पाँच में से पाँच हमने उतारे थे, यहाँ से वन माइनस करेंगे फाइव तो बोलोगे सर ये हो गया इतना, ठीक। तो फिर यहाँ से माइनस थ्री से माइनस फोर करेंगे, बोलोगे सर वो माइनस सेवन हो जाएगा। पाँच में से माइनस पाँच करेंगे, पाँच माइनस पाँच, तो आप बोलोगे कितना रहेगा, जीरो रहेगा। फिर मैंने आपको कहा कि अंदर वालों का अंदर वालों के साथ multiply, minus four into minus seven कितना होता है, आप बोलोगे माइनस टू।
उससे माइनस करेगी क्या? Two into this zero, two into zero, यानी डिवाइड करेगी। तो आप बोलोगे सर ये तो minus twenty eight upon two आता है, यानी कि माइनस फोर्टीन, माइनस फोर्टीन। मैंने आपको क्या बोला कि एरिया कभी भी नेगेटिव नहीं होता है, तो हम इसको पॉजिटिव कंसिडर करेंगे, यानी ऑप्शन डी। कितना आसान है। चलिए जी ये वाला बनाओ, ये इसके कोऑर्डिनेट्स, एक कोऑर्डिनेट्स तो वहीं से जीरो जीरो है, तो हमें करने की जरूरत नहीं है, सीधा हम उठाएँगे इन दो को, किसको, टू एंड फोर को, और उठाएँगे कौन से, सी के कोऑर्डिनेट, यानी कि माइनस थ्री कॉमा सिक्स, ठीक है। फिर अंदर को अंदर के साथ चार तिया बारह, लेकिन माइनस में, ठीक है, माइनस करेगी, माइनस करेगी, दो छः बारह, एक मिनट तो गड़बड़ है, चार तिया बारह, बारह, हाँ छः दूने बारह, उसका करेगी आधा, माइनस ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व कितना होता है, आप बोलोगे sir minus twenty four divide by two, तो क्या बोलेगे सर, आप बोलोगे सर माइनस ट्वेल्व, लेकिन एरिया कभी भी नेगेटिव नहीं होता है, तो पॉजिटिव हमें हम लेंगे। बताओ कोई मुश्किल? इसको हम शिफ्टिंग, ये मैंने शिफ्टिंग से बेसिकली थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिमाग लगाया, आपको कहीं पर भी नहीं, कहीं पर भी जाओ कहीं पर भी ये मेथड नहीं मिलेगी। ये मैं बेसिकली क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं एक वर्टेक्स रखता हूँ, मिसाल के तौर पर मैं कुछ इस तरीके से ट्रायंगल बना, ठीक है, यहाँ पे कुछ कोऑर्डिनेट्स हो सकते हैं, यहाँ पे कुछ कोऑर्डिनेट्स हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे जो कोऑर्डिनेट्स हो सकते हैं जीरो जीरो हो, ठीक है। जैसे मैं ये जीरो जीरो बना लेता हूँ, हमारी ऑलमोस्ट सारी कैलकुलेशन यहाँ पे खत्म हो जाती है। आई बात समझ? चलिए जी, अब हम कोलिनियर क्वेश्चंस करते हैं। जैसे कि आपको पता है कोलिनियर मतलब ऐसे पॉइंट्स होते हैं जिन जहाँ से जिनको अगर हम ज्वाइन करेंगे ना तो एक स्ट्रेट लाइन बनती है, एक स्ट्रेट लाइन बनती है। सपोज ये हमारा एक ग्राफ है, अगर कुछ कोलिनियर पॉइंट है, कोलिनियर पॉइंट है, कोलिनियर पॉइंट है, अगर हम लाइन खींचे स्ट्रेट बनेगी। तो आप देखो इस लाइन पे जो स्लोप होगा यानी कि एंगल होगा और इस पॉइंट पे जो एंगल होगा वो सेम होगा। These are, these are alternate angles ना, इंटीरियर अल्टरनेट ज्योमेट्री में भी। तो इसका स्लोप भी, इसको स्लोप भी जो होगा वो सेम रहेगा। तो कहने का मतलब है जब कोलिनियर कोई पॉइंट्स होते हैं तो उनका एरिया, एरिया जीरो होता है, क्योंकि एरिया तो तभी होगा जब फिगर क्लोज होगी, उसके अंदर वो एरिया, एरिया ऑक्यूपाई करेगी। ये तो क्लोज्ड है ही नहीं, एरिया ऑब्वियसली जीरो होता है। और अगर स्लोप की बात करेंगे तो स्लोप बराबर होता है, यानी कि जो इसका स्लोप होगा वही इसका स्लोप, ठीक है, यानी कि एक्स से वाई तक जो स्लोप होगा वही स्लोप वाई से जेड तक होगा, जो कि मैंने आपको अभी यहाँ पे लाइन में ये स्लोप और ये इसका स्लोप और इसका।
बात आई समझ? हम्म, नहीं आई कोई मसला नहीं, ओके। तो चलिए जी क्वेश्चन को करें, सॉल्व करें, ठीक है। ये वाला लेते हैं, find the value for which the points ये एंड ये आर क्या है, कोलिनियर है। तो मैंने आपको इस ए का वैल्यू, इस ए की जगह आपको के भी दिख रहा होगा कहीं किसी किसी एग्जाम में, ठीक है। तो हमें इसकी कोलिनियरिटी चेक करनी है और इस ए की वैल्यू, हालाँकि यहाँ पे माइनस ए, ए की वैल्यू। इसके एक तरीका है, एक तरीका हम स्लोप को इक्वल रखेंगे, स्लोप इक्वल रखेंगे। अगर हम स्लोप इक्वल रखेंगे तो मैंने आपको पढ़ाया है, क्या पढ़ाया है, इस three minus one, x two minus x one, three minus one divide by four minus two, ठीक है, फोर माइनस ये बराबर होगा, क्या किसके बराबर होगा, five minus three, five minus three divided by minus a और माइनस फोर, सेकंड को सेकंड के साथ सब्ट्रैक्ट कर, माइनस ए माइनस फोर। अब देखो ये मैं स्लोप से करा रहा हूँ, हालाँकि मैं अभी आपको प्रॉपर मेथड से बताऊँगा। इसको जब हम सॉल्व करेंगे, तीन में से एक गया दो, चार में से एक गया दो, दो से दो कट जाएगा तो आंसर आ जाएगा वन। और वन से जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि हम कह सकते हैं minus a minus four पाँच में से तीन गए तो दो, यानी कि हम कहेंगे माइनस ए बराबर चार उधर छः, और दोनों साइड से माइनस से सब्ट्रैक्ट करें, यानी कि a equals to six, a equal आएगा सिक्स, यानी कि ऑप्शन है नहीं, ठीक है। यह हो गया एक तरीका। दूसरा तरीका बे सेकंड, बे सेकंड आप क्या कर सकते हो मेरे प्यारे भाई, मैंने आपको क्या बताया, ये वाला मेथड, ये वाला मेथड, किसी एक कोऑर्डिनेट को जीरो बना, ठीक है। हम इसको जीरो जीरो बनाएँगे, कैसे, जब हम वन से वन करेंगे टू क्या करेगी, सब्ट्रैक्ट करेगी, लेकिन जब हम यहाँ से वन करेंगे सब्ट्रैक्ट, तीन में से एक गया तो यहाँ पे बचा दो, और यहाँ पे चार में से दो सब्ट्रैक्ट, हमने यहाँ पे जीरो बनाया ना, दो सब्ट्रैक्ट करेगी, चार में से दो, ठीक है, टू टू यहाँ पे बचे, और एक कोऑर्डिनेट यहाँ पे पाँच में से एक जाएगा तो बचेगा कितना, चार, और माइनस ए से माइनस टू बचेगा, यानी कि वो जाएगा माइनस ए सब्ट्रैक्ट। फिर मैंने आपको बताया एरिया किसके बराबर होता है, ये ज़रबी ये दो चुके आठ, हम्म माइनस करेगी two into this, two into minus a minus divide करना है टू से और एरिया निकलता है। लेकिन अगर ये कोलिनियर है, एरिया क्या होगा भाई मेरे, एरिया क्या होगा, जीरो होगा कि नहीं होगा, तो टू इंटू जीरो तो टू हो जाएगा, यानी कि हम कह सकते हैं eight minus two and minus two कितना होता है आप लोग, ठीक है, माइनस टू इंटू ए यानी।
is equal to zero, ठीक है। टू ए वहाँ चला जाएगा, आठ चार बारह, ठीक है, बराबर टू ए, ठीक है। अगर ए की वैल्यू निकालनी टू डिवाइड में जाए, टू यहाँ पे आ जाए, ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आ जाएगी, बताओ भाई, तो ए से भी इसका सिक्स आ जाएगा। ओके, और भी बहुत सारे तरीके होते हैं। बहरहाल ये लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अपना रिस्पॉन्स जरूर। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी और मैं अपने टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करा दूँ, ठीक है। आपको नेक्स्ट लेक्चर चाहिए कि नहीं चाहिए वो भी मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता देना। और हाँ, मेक श्योर आपको 17 टू 18 मार्क्स आउट ऑफ 20 लाना इजी, सबसे इजी बात है अगर आप मुझसे पढ़ते हो, ठीक है। बाकी मिलते हैं फिर कभी, तब तक के लिए क्या बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज और मेहनत करते रहिए।